आवेग अर्थात impulse किसे कहते हैं, इस वीडियो में हम आवेग को समझेंगे, उसका एसआई मात्रक, विमीय सूत्र, यह कौन सी राशि है, और साथ में आवेग से जुड़े हुए कई सारे उदाहरण जिसमें क्रिकेट का खिलाड़ी केश लपकते समय हाथ को पीछे क्यों खींच लेता है, इस तरह के कई उदाहरणों को हम देखेंगे। तो जो आवेग है वो जब कोई भी बल किसी वस्तु पर थोड़े समय अंतराल के लिए, अल्प समय अंतराल के लिए लगाया जाता है, तो जो बल हम लगाते हैं उसमें उसके और समय अंतराल का जो गुणनफल होता है उसे बल का आवेग कहते हैं। मतलब बल का आवेग होता है बल गुणित समय अंतराल। मतलब अगर आप कोई बल जो है अल्प समय अंतराल के लिए लगा रहे हैं तो बल और समय अंतराल का गुणा कहलाता है बल का आवेग। अगर हम देखना चाहें कि सपोज मान लीजिए कोई बल हम वेक्टर एफ है और किसी वस्तु पर हम समय अंतराल डेल्टा टी के लिए लगा रहे हैं, तो बल हो गया वेक्टर एफ और समय अंतराल हो गया डेल्टा टी, तो जो बल का आवेग होगा वह भी एक सदिश राशि होगी, उसे टो से व्यक्त करेंगे तो vector tau is equal to vector F और डेल्टा टी का गुणा होगा। तो ऐसे में अगर हम केवल इसका परिमाण ले लें, सदिश ना लें, अब यहाँ से ये तो स्पष्ट हो गया कि आवेग कौन सी राशि है, सदिश राशि है। तो अगर हम केवल परिमाण लेते हैं तो ये टो की वैल्यू हो जाएगी एफ डॉट डेल्टा टी। तो हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि बल का जो आवेग होता है वो बल और समय अंतराल के गुणनफल के बराबर होता है, और सदिश रूप में लिखने पर vector tau is equal to vector F dot delta T है, क्योंकि आवेग एक सदिश राशि है। केवल परिमाण लेंगे तो आप ये सदिश के निशान हटा दीजिएगा। अगर हम यहाँ से इसका एसआई मात्रक लेने जाएं तो बल का क्या होता है, न्यूटन होता है। समय अंतराल के लिए क्या लिखेंगे, सेकंड लिखेंगे। तो जो आवेग है उसका एसआई पद्धति में मात्रक हो जाएगा न्यूटन सेकंड। अगर आप विमीय सूत्र पर जाएंगे तो बल का विमीय सूत्र है एम एल टी माइनस टू, समय अंतराल का हो गया टी, तो ये बन जाएगा, देखिए टी की पावर माइनस टू और टी की पावर वन, जब आप गुणा में जाएंगे तो घातें जुड़ेगी, तो ये माइनस टू प्लस वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस वन, तो M L T minus one हो जाएगा। और ध्यान से देखें तो M L T minus one जो है ये संवेग का विमीय सूत्र भी है। तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन ये भी बनता है कि संवेग और आवेग के विमीय सूत्र क्या हैं, समान है, किसी एक के याद कर लिया तो दूसरे का भी हो जाएगा। तो अब हमने ये बात सीख ली कि आवेग एक सदिश राशि है, इसका एसआई मात्रक न्यूटन सेकंड है, इसका विमीय सूत्र वही है जो संवेग का है, M L T minus one. और हम जानते हैं कि जो बल का आवेग होता है वो संवेग में परिवर्तन के बराबर होता है। तो ऐसे में आप बल के आवेग के लिए हमें पता है, ये देखिए आप लिख लीजिए, तो यहाँ हो जाएगा ये आपका आ, Vector tau is equal to vector F dot delta T और ये संवेग में परिवर्तन मतलब डेल्टा पी के इक्वल होगा। तो ये अगर आप यहाँ से कोई कंक्लूजन निकालना चाहें तो आपका कंक्लूजन बनकर आएगा कि vector F is equal to vector delta P upon delta T. तो ये आपका कंक्लूजन निकल, अगर आपको आ, कभी ये पूछ ले कि आप प्रूव कीजिए कि बल का आवेग बराबर संवेग में परिवर्तन, तो फिर ये आप यहाँ से सीधे ले लीजिएगा न्यूटन के दूसरे नियम से, है ना, कि जो बल है वो संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर है। तो ये vector F is equal to delta P upon delta T लिख दीजिएगा और क्रॉस गुणा कर दीजिएगा, तो ये F F dot delta T is equal to delta P हो जाएगा और इसको अगली लाइन में आप टो लिख दीजिएगा। मतलब आप इसको इधर से इधर लाएंगे तो ये फार्मूला बन जाएगा और उधर से उधर ले जाएंगे तो वो वाला फार्मूला आपका बन जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दैनिक जीवन में आवेग से संबंधित क्या उदाहरण है कि क्रिकेट के खेल में तेजी से आती हुई गेंद को कैच करते समय खिलाड़ी अपने हाथ पीछे खींच लेता है, क्यों? तो देखिए, जब वो खिलाड़ी अपने हाथ पीछे खींचता है तब उस समय क्या होता है, देखिए आप, ये जब वो हाथ को अपने पीछे खींचता है तो खिलाड़ी जब अपने हाथ को पीछे खींचता है तो वो गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगाता है। तो इससे क्या होगा, गेंद में संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाएगी और तेजी से आ रही गेंद का जो प्रभाव है वो हाथ पर कम हो जाएगा। ये तो मैंने आपको सरल शब्दों में बता दिया। अब अगर आप सूत्र रूप में लेना चाहें तो आप कहिएगा कि ऐसा करने से समय अंतराल डेल्टा टी का मान बढ़ जाता है। वही बात मैंने कही थी कि समय अंतराल डेल्टा टी का मान बढ़ जाएगा क्योंकि वेग को शून्य करने में अधिक समय लगता है। तो फिर क्या होगा, संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि डेल्टा टी बढ़ेगा तो delta P upon delta T का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और इससे क्या होगा, एफ का मान भी कम हो जाएगा और जब एफ का मान कम हो जाएगा तो खिलाड़ी के हाथों को चोट नहीं लगेगी। तो इसका एक लाइन में सिंपली आप ऐसा लिख सकते हैं कि ऐसा करने से समय अंतराल डेल्टा टी का मान बढ़ जाता है और सूत्र F is equal to del P upon del T से एफ का मान कम हो जाता है और खिलाड़ी के हाथों को चोट नहीं लगती। और इसी प्रश्न के साथ में आप इन तीन प्रश्नों के उत्तर भी इसी के साथ साथ दे सकते हैं बहुत आसानी से कि सर्कस के कलाकार मोटे जालीदार गद्दों पर क्यों कूदते हैं, जब आप कुछ ऊंचाई से कूदते हैं तो पक्के फर्श की तुलना में कच्चे फर्श पर चोट कम क्यों लगती है, या कांच या मिट्टी के बर्तनों को देखा कि पक्के फर्श पर गिरते ही टूट जाते हैं, कच्चे फर्श पर नहीं टूटते हैं। सबका जवाब यही है, क्योंकि जब ऐसा होता है तो ऐसा होने में समय अंतराल डेल्टा टी का मान बढ़ जाता है और सूत्र F is equal to del P upon del T से एफ का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और जब एफ का मान कम हो जाएगा तो फिर क्या होगा, सर्कस के कलाकार मोटे जालीदार गद्दों पर कूदेंगे, उन्हें चोट नहीं लगेगी, है ना, कच्चे फर्श पर चोट उनको कम लगेगी और कच्चे फर्श पर बर्तन नहीं टूटेंगे। तो सारे जो क्वेश्चन हैं इनका इनका ये एक ही आंसर है। आप केवल इस एक आंसर को ध्यान रखिए कि ऐसा सब करने से जो है समय अंतराल डेल्टा टी बढ़ जाता है और सूत्र F is equal to del P upon del T से एफ का मान कम हो जाता है और इसीलिए ये सब इस तरह से करते हैं। धन्यवाद।